Welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे हम स्टडी करने वाले कि मंडे के दिन निफ्टी और bank nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है। साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि अगर आप वीकली प्लेयर हो, आपको वीकली एनालिसिस क्या करना है, ठीक है। और लास्ट में हम थोड़ा कुछ स्टॉक्स भी देख लेंगे जहाँ पे आप इंट्राडे के लिए अपना पोजीशन बना सकते हैं। और एक अपडेट इस वीडियो में नहीं, अगले वीडियो में दे दूंगा कि जो हम स्विंग ट्रेडिंग का स्टॉक हमने जो दिया था लास्ट वीक में वो कैसे परफॉर्म किए, ठीक है। तो सबसे पहले bank nifty को स्टार्ट करेंगे। bank nifty में हमने लास्ट वीक में क्या स्टडी किया था, हमने स्टडी किया था कि अगर इस लेवल के ऊपर bank nifty सस्टेन करता है देन हमें कोई बाइंग का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, राइट। अच्छा, नीचे की तरफ इस लेवल को हमने ख्याल किया था, हमने देखा था कि इसके नीचे bank nifty आता है तो सेल का प्लान करेंगे, नहीं तो यहाँ पे हम हेज बना के बैठ सकते हैं। तो हुआ क्या, मार्केट ना ऊपर गया ना नीचे गया, इस रेंज के अंदर रह गया। और जब लास्ट में कल मार्केट ने क्लोजिंग दिया, इस रेंज के अंदर क्लोजिंग दिया, तो जिन लोगों ने यहाँ पे शॉर्ट स्टैडल नहीं तो शॉर्ट स्ट्रैंगल बनाया था तो उनका अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट जरूर देखने को मिला होगा। ओके, चलो अब यहाँ पे जो कैंडल क्लोजिंग हुआ है आज के दिन में, दैट इज ऑन फ्राइडे, बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल है। अगर हम निफ्टी का चार्ट ध्यान से देखें, निफ्टी ने ब्रेकआउट दे दिया बट bank nifty ने ब्रेकआउट नहीं दिया, राइट। तो bank nifty भी ब्रेकआउट देने के चांसेस हैं। तो मंडे को बस ये ऑब्जर्व करना है कि निफ्टी अपना ब्रेकआउट सस्टेन कर जाए और bank nifty अपना ब्रेकआउट दे दे, तो यहाँ पर ह्यूज पॉसिबिलिटी होगा कि bank nifty फर्दर अपसाइड जाएगा, 44,500, 44,700 अप टू 45,000 भी जा सकता है, क्योंकि इतने बड़े रेंज बाउंड मार्केट के बाद जब भी bank nifty या कोई भी सेक्टर जब मूवमेंट देता है तो जितना बड़ा रेंज यहाँ पे था उतना ही ह्यूज मोमेंटम अपसाइड देने के चांसेस होते हैं। तो बस हमें यह ध्यान रखना है कि bank nifty एक अच्छा सा कैंडल ऊपर क्लोजिंग दे दे, बहुत प्यारा सा कैंडल क्लोजिंग दे दे और उसका हाई ब्रेक कर जाए, तभी हम यहाँ पे बुलिश मोमेंटम के लिए बैठ सकते हैं, राइट। मतलब जो वीकली प्लेयर्स हो आपको बस वेट करना है कि मंडे या ट्यूसडे कोई भी ग्रीन कलर कैंडल क्लोज होगा, जैसे क्लोज होगा अपसाइड हम यहाँ पे बुलिश कोई पैटर्न में ट्रेड ले सकते हैं, या आप कॉल बाय पुट सेल नहीं तो bank nifty का फ्यूचर भी बाय कर सकते हो विथ प्रॉपर हेज, ठीक है। चलो अब देखते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम में आज मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया, हमने क्या स्टडी किया था। हमने कल के दिन इस ट्रेंड लाइन को स्टडी किया था। अगर आपको याद हो मैंने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था, मैंने बताया था कि इसके ऊपर जब तक मार्केट नहीं जाता हमें बाइंग नहीं करना है और इसके नीचे सेलिंग देखेंगे। साथ ही साथ मैंने ये भी बताया था कि इस लेवल के नीचे ही सेलिंग देखना, क्योंकि थोड़ा डाइसी सिनेरियो होने वाला है, देख के लगता नहीं है कि ह्यूज सेलिंग कुछ आएगा। और सुबह सुबह भी हमने टेलीग्राम चैनल में बता दिया था कि भाई अगर आपको सेल करना है तो इस कैंडल के नीचे ही करना, नहीं तो अवॉइड करेंगे। फिर बाइंग के लिए बताया गया था प्रॉपरली ये वाला लेवल 43,753 लेवल कि अगर इसके ऊपर जाएगा तो बाइंग करेंगे। तो बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ पे हमें देखने को मिला। और अगर आपको लास्ट वीडियो याद हो, वीडियो एक बार देख लेना, लास्ट वीडियो, वहाँ मैंने बोला था कि 44,000 टच जरूर करेगा अगर मार्केट अपसाइड जाता है तो, और उसको ब्रेक करने का चांस भी रहेगा, और उसको ब्रेक भी किया मार्केट ने, 40,050 तक का हाई आई थिंक बनाया था और क्लोजिंग यहीं पे दे दिया, राइट। अब देखते हैं कि Monday के दिन क्या ट्रेड प्लान हो सकता है। देखो तीन टाइप का ओपनिंग होगा, गैप अप, साइडवेज है, गैप डाउन। पहले यहाँ पे ऑब्जर्व करो मार्केट चल कैसा रहा है, एक फुल बड़े से रेंज बाउंड के अंदर चल रहा है, और ये जो मोमेंटम आया बहुत अच्छा मोमेंटम आया, और साथ ही साथ यहाँ पे थोड़ा सा इसने रेंज बाउंड भी किया है, तो there is a higher possibility कि थोड़ा सा भी अगर अपसाइड पुश मिल जाए, दैट मीन्स 44,100 या 44,120 के ऊपर अगर bank nifty Monday के दिन सस्टेन करता है तो बहुत अच्छा मोमेंटम अपसाइड मिलेगा। तो प्लानिंग क्या है, देखो प्लानिंग ये है कि मार्केट थोड़ा सा गैप ओपनिंग हो, नीचे आए, कोई बाइंग पैटर्न बनाए और हाई ब्रेक कर दे। अगर उस हाई को ब्रेक करता है देन यहाँ पे हम कॉल को ट्रेड लेके बैठेंगे, मतलब कॉल में ट्रेड लेंगे। कौन सा स्ट्राइक प्राइस आप अपने हिसाब से देख सकते हो। इट इज सजेस्टेड कि आप आईटीएम में ही काम करो, ओटीएम और एटीएम में कम मत करना। और जितने मार्केट ऊपर जाता है आप अपने हिसाब से स्टॉप लॉस ट्रेल करके जा सकते हो। चांसेस विल बी देयर कि 44,300, 44,400 का लेवल भी मिल सकता है, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है। अच्छा एसएल कहाँ बैठाएंगे? एसएल होगा ये जो रेंज बनाया मार्केट ने इसके ठीक नीचे, आपको बस इसी के नीचे एसएल बैठाना है अगर बाइंग साइड में जा रहे हो तो। अच्छा सर यहाँ पे क्या हम सेलिंग कर सकते हैं? देखो सेलिंग के लिए मैंने एक ट्रेंड लाइन बनाया, जब तक मार्केट प्रॉपरली इस ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं आता तब तक हम सेलिंग के लिए नहीं बैठेंगे, तब तक हम सेलिंग के लिए नहीं बैठेंगे, ठीक है। आई होप ये प्लानिंग क्लियर हो गया। अब चलो देखते हैं कि अगर मार्केट रेंज बाउंड ओपन होता है, मतलब ना ज्यादा गैप अप ना ज्यादा गैप डाउन, कहीं ना कहीं इस रेंज के अंदर ओपन होता है, क्या करना है? आई थिंक आइडिया हो गया होगा, बस वेट करना है कि अपसाइड ब्रेक करे। 44,100 ब्रेक कर जाए, मतलब ऐसी चक्कर में 44,100 कहीं ना कहीं यहाँ पे है, अगर ये ब्रेक करता है, इसको मार्केट सस्टेन करता है तो अगेन हम बाइंग के लिए बैठेंगे, मतलब कॉल बाई नहीं तो पुट सेल। अच्छा सेल कर सकते हैं क्या? देखो सेलिंग के लिए जा सकते हो, पॉसिबिलिटी है कि फॉलिंग आएगा बट ज़्यादा टारगेट नहीं मिलेगा, नीचे की तरफ 200 टू 250 पॉइंट भी मिल सकता है, मतलब अप्रोक्स यहाँ तक ही मार्केट आएगा, फिर यहाँ से फर्दर अपसाइड भी जाएगा, ठीक है, ये पॉसिबिलिटी है। मतलब मैं अभी मार्केट में बुलिश हूँ, बेरिश में नहीं हो रहा, मतलब मेरा जो मूड है यहाँ पे मार्केट में बुलिश का ही मूड रहेगा, जो भी ट्रेड लेना होगा हम बुलिश ट्रेड ही लेने वाले हैं, क्योंकि बहुत अच्छा मोमेंटम आ रखा है। अब इंट्राडे में अगर कोई सेलिंग आता है तो अलग बात है, मगर ओवरऑल जो मूड है वो बुलिश है। अच्छा ये मूड, मूड मतलब ये सेंटिमेंट कब चेंज हो सकता है? देखो bank nifty में जो सेंटिमेंट है बुलिश सेंटिमेंट, वो तभी चेंज होगा जब ये लेवल्स नीचे की तरफ ब्रेक करेगा। कौन सा लेवल है? 43,400 लेवल। जब तक डेली कैंडल में कोई 43,400 के नीचे कोई रेड कलर कैंडल क्लोजिंग नहीं आता तब तक हम सेलिंग के लिए नहीं बैठेंगे, तब तक यहाँ बुलिश मोड में ही रहने वाले हैं। ओके, आई होप ये क्लियर हो गया। हमने थोड़ा एनालिसिस कर लिया गैप अप का, साइडवेज का, और गैप डाउन का कर लेते हैं क्विकली कि गैप डाउन में क्या हो सकता है। देखो गैप डाउन में मार्केट हायर पॉसिबिलिटी है कि साइडवेज रह जाए, तो गैप डाउन में आपको ऑब्जर्व करना है कि 43,700, 43,800 के आसपास मार्केट प्रॉपर कोई पैटर्न बनाए, डब्ल्यू पैटर्न या ऐसा कोई ट्रायंगल पैटर्न, आज ट्रायंगल पैटर्न था यहाँ पे, तो ऐसा ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट आता है, डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट आता है, तब जाके कोई ट्रेड लेना, नहीं तो सिंगल कैंडलस्टिक में ट्रेड लेने की कोशिश मत करना, मार्केट आपको ट्रैप कर सकता है। ओके, आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। चलो अब क्विकली देखते हैं निफ्टी में क्या मोमेंटम हुआ आज और Monday के दिन क्या प्लानिंग होगा। यहाँ पे सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम चेक करेंगे। डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पे क्या चल रहा है, डेली टाइम फ्रेम अगर चेक करें, यहाँ पे मार्केट एक ब्रेकआउट देने का कोशिश कर रहा है। ब्रेकआउट इसने सक्सेसफुली दे भी दिया, ठीक है, सक्सेसफुली इसने ब्रेकआउट दे दिया। कौन सा लेवल था? Eighteen thousand four fifty level, और इसने क्लोजिंग ऑलमोस्ट 18,500 तक का दिया। अगर आपको कल का वीडियो याद हो, वहां मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि अगर इस ट्रेंड लाइन के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो डेफिनेटली हम बाइंग के लिए जाएंगे। अपसाइड का टारगेट मैंने लिख दिया था, आपको प्रॉपरली बोल दिया था कि 450, 400, 450 और 500 तक का लेवल हमें देखने को मिलेगा, और एग्जैक्टली तीनों के तीनों टारगेट हमारा अचीव हुआ। लास्ट मिनट तक मार्केट ने हमारा टारगेट यहाँ पे देखे गया, ठीक है। अब चलो देखते हैं Monday के दिन क्या प्लानिंग होगा। यहाँ पे एक लेवल ऑब्जर्व कीजिए, 18,450 लेवल एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, राइट। अब यही लेवल Monday के दिन में एक Support का काम करेगा। बस हमें ऑब्जर्व करना है कि मार्केट अगर गैप ओपनिंग होता है या साइडवेज ओपनिंग होता है, बस 450 के ऊपर सस्टेन कर जाए, मतलब 18,450 के ऊपर सस्टेन कर जाए, उसके ऊपर हम ओनली बाइंग का ही ट्रेड लेने वाले, ठीक है। ये एक आइडिया हो गया। चलो अब देखते हैं ओपनिंग के हिसाब से क्या प्लानिंग होगा। ध्यान से देख लेते हैं। अगर हमने देखा कि मार्केट फिफ्टी, फिफ्टी पॉइंट बहुत ज़्यादा गैप ओपनिंग हो जाएगा, अगर twenty point, twenty five point gap opening हो रहा है, नीचे आके रिवर्स करता है तो रिवर्स करने देंगे, और या ज़्यादा रिवर्स नीचे आता है, नीचे की तरफ ज़्यादा रिट्रेस करने आता है और यहाँ आके कोई बुलिश पैटर्न बनाता है, और जैसे ये हाई ब्रेक करेगा तब जाके हम यहाँ पे बॉल में बैठ सकते हैं, बाइंग में बैठ सकते हैं, पुट सेल में बैठ सकते हैं। अपसाइड में टारगेट आपका ओपन होने वाला है 18,550, 18,600, 18,650 आपका अपसाइड में टारगेट हो जाएगा। जो जो वर्डिंग यहाँ बोल रहा हूँ ध्यान से लिख के रखिएगा। अच्छा, यहाँ पे क्या सर सेलिंग के लिए बैठ सकते हैं? देखो सेलिंग में हम तब तक नहीं बैठेंगे जब तक मार्केट प्रॉपरली 18,425 के नीचे नहीं आता। जैसे ही मार्केट 18,425 के नीचे सस्टेन करेगा तब जाके यहाँ पे हम सेल का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। ये तो बात का बात है, अगर ऐसा कोई सिनेरियो हुआ तो डेफिनेटली टेलीग्राम में बताने की कोशिश करूंगा। अब देखते हैं कि मार्केट अगर साइडवेज ओपन हुआ तो क्या करना है, मतलब कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ ओपन हुआ, आपको बस करना क्या है, एकदम सिंपल ऑब्जर्व करना है कि आज का जो डे हाई था वो ब्रेक हो रहा है कि नहीं, मतलब सिंपली 18,500 ब्रेक हो रहा है कि नहीं। अगर इसके ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो हम बाइंग का ट्रेड प्लान करेंगे, ठीक है। इसके ऊपर हम बाइंग का ट्रेड प्लान करेंगे, टारगेट आपको थोड़ी देर पहले ही बता दिया। अच्छा, यहाँ पे सेल करना है क्या? मैं सेल यहाँ पे अवॉइड करूंगा। अगर साइडवेज ओपन होने के बाद मार्केट नीचे गिरता है, सेलिंग मैं अवॉइड करने वाला हूँ, बस वेट करूंगा कि मार्केट 450 के आसपास आके फिर ऊपर जाए, तब जाके कोई ट्रेड प्लान होगा। अच्छा, यहाँ पे एक चीज हो सकता है कि market sir 100 point gap down हो जाए तो क्या करेंगे, मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पे यहाँ पे वेट एंड वॉच करना है और देखना है कि मार्केट यहाँ पे कैसा रिएक्शन दे रहा है। ये जो हाई बनाया था मार्केट ने दैट इज अराउंड 18420 लेवल, अगर इसके नीचे मार्केट रहता है तो मैं ट्रेड अवॉइड करूंगा, और अगर साइडवेज होने के बाद थोड़ा सा बुलिश मोमेंटम आता है और 420 के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तब यहाँ पे हम लोग बाइंग का ट्रेड प्लान कर सकते हैं। मैक्सिमम टारगेट आपका 500 का रहेगा। अगर ये ब्रेक कर गया तो बाकी टारगेट आपको बता दिया गया। ओके, सेलिंग अभी नहीं देखना है, सेलिंग तभी देखेंगे जब तक मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल के नीचे नहीं आता, दैट इज अराउंड 18,330 लेवल। जब तक इसके नीचे मार्केट नहीं आता तब तक सेलिंग का हाथ ही नहीं लगाना, या हम सिर्फ बाइंग ही बाइंग देखने वाले हैं। ओके, प्लानिंग क्लियर हुआ। थोड़ा सा वीकली प्लानिंग करते हैं। वीकली हिसाब से मार्केट ने बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है, तो जितने वीकली प्लेयर्स हैं आप लोग को आज ही एक एंट्री ले लेना चाहिए था, मतलब एकदम मार्केट क्लोजिंग के आसपास यहाँ पे बुलिश ट्रेड लेना चाहिए था, keeping stop loss around this level, मतलब एकदम आज का जो लो है यहाँ तक का। तो मंडे को जितने प्लेयर्स हैं बस आपको ये देखना है, वीकली प्लेयर स्पेशली आपको ये देखना है कि अगर मार्केट थोड़ा सा पुल बैक हो गया, हाई ब्रेक करता है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे वीकली के लिए बाइंग पोजीशन बनाना पड़ेगा। बाइंग पोजीशन बनाएंगे, आपका एसएल, अगर आपको सेफ एसएल बैठाना है तो इस कैंडल के नीचे दैट इज अराउंड 18,200, मतलब 300 पॉइंट का एसएल होगा आपका। और एक्सपेक्टेड टारगेट भी यही है कि मार्केट अपसाइड 200 टू 300 पॉइंट जाए। मैं रिस्क टू रिवॉर्ड का बात नहीं कर रहा, यहाँ पे मैक्सिमम जो वीकली प्लेयर्स होते हैं वो option selling करते हैं, तो एज पर option selling आपको यहाँ पे जब तक मार्केट इस लेवल के ऊपर है आप आराम से होल्ड कर सकते हो, ठीक है, समझ आया। चलो अब देखते हैं कुछ स्टॉक्स के बारे में जिनमें हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। आ, सबसे पहला स्टॉक हमने रखा है दैट इज आइसर मोटर। यहाँ पे आपको नाम लिखा आ जाएगा। आइसर मोटर में क्यों रखा हुआ है, यहाँ पे देखिए इस स्टॉक ने एक रेजिस्टेंस के आसपास क्लोजिंग करने की कोशिश किया, साथ ही साथ वो कंटिन्यू एक अप ट्रेंड में चल रहा है, एक ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे एक लेवल मार्क कीजिए 3700 लेवल। अगर हमने देखा कि मंडे के दिन मार्केट पर्टिकुलरली 3700 के ऊपर सस्टेन कर रहा है तो डेफिनेटली बाइंग के लिए जाएंगे। अच्छा, यहाँ पे सेलिंग के लिए बैठ सकते हैं कि नहीं? सेलिंग अवॉइड करना, सेलिंग बेस्ट टू अवॉइड, क्योंकि ऐसा कोई लेवल नहीं है जो मार्केट में सेलर को एग्रेसिवली एंट्री करवाएगा, क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट ही सपोर्ट बड़े पड़े, यहाँ भी एक सपोर्ट है, तो अगर सेलिंग करते हो तो मार्केट साइडवेज ही जाने वाला है, तो सेलिंग अवॉइड करेंगे, यहाँ पे ओनली बाइंग के लिए जाएंगे 3700 के ऊपर, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है यहाँ पे HDFC AMC। यहाँ पे क्यों इसको दे रहा हूँ, अगेन देखो इसने रेजिस्टेंस के आसपास क्लोजिंग दिया, इसको 30 मिनट टाइम फ्रेम में आते हैं। 30 मिनट टाइम फ्रेम में इसको बहुत अच्छा क्लोजिंग इसने दिया है। जो यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल था एकदम यहाँ पे आकर क्लोजिंग दिया और यहाँ पे इसने टाइम पास किया, मतलब यहाँ पे बायर्स और सेलर एक्यूमुलेट हुए। बस आपको मंडे के दिन में ध्यान रखना है 1860 के ऊपर अगर ये स्टॉक सस्टेन करता है, कोई बाइंग पैटर्न बनाता है तो डेफिनेटली बाइंग करेंगे। अच्छा, स्टॉक का नाम एक और बार बोल दे रहा हूँ, HDFC AMC, नीचे आपको लिखा जाएगा। अच्छा, यहाँ पे क्या सेलिंग कर सकते हैं सर मंडे के दिन में? हाँ, सेलिंग का प्लानिंग थोड़ा सा हो सकता है, पर बिगर कोई टारगेट मत रखना। यहाँ पे सेलिंग का ट्रेड कब कर सकते हैं, जैसे ही नीचे की तरफ ही कौन सा लेवल है, 1844, 1843 लिख लीजिए, 1843 के नीचे अगर ये स्टॉक सस्टेन करता है तब जाके कोई सेल का ट्रेड प्लान करेंगे। बिगर टारगेट के लिए नहीं बैठना, ओनली 15 टू 20 पॉइंट टारगेट के लिए बैठ सकते हैं। मार्केट देर इज अ पॉसिबिलिटी कि यहाँ पे आए 1820 और यहाँ से रिबाउंस कर जाए, ये पॉसिबिलिटी रहेगा। तो बहुत क्विक ट्रेड आपको करना पड़ेगा, राइट। तो सेलिंग होगा इसके नीचे, बाइंग होगा इसके ऊपर, फाइन। चलो अब लास्ट स्टॉक देखेंगे, बहुत ही अच्छा स्टॉक है। लास्ट स्टॉक हमारे यहाँ पे है हिंडाल्को, ये भी सिमिलर है, ये भी सिमिलर। देखो रेजिस्टेंस के आसपास यहाँ के इसने आके टाइम पास किया। तो अगर यहाँ पे हमने कल देखा, दैट इज ऑन Monday, यहाँ पे अगर हमने देखा कि 415 के ऊपर अगर ये स्टॉक सस्टेन करता है Monday के दिन में, तब जाके यहाँ पे ओनली बाइंग का ट्रेड प्लान करेंगे, राइट। मैं टारगेट डिस्कस नहीं कर रहा, मैं बस आपको ये बता रहा हूँ कि किसके ऊपर आपको बाइंग देखना है, किस लेवल के नीचे सेलिंग देखना है। अच्छा, यहाँ पे सेलिंग कब देख सकते हैं, जैसे ये स्टॉक 410 के नीचे सस्टेन कर जाए तब यहाँ पे सेलिंग का ट्रेड प्लान करेंगे। यहाँ पे एक्सपेक्टेड सेलिंग का टारगेट हो सकता है 407, 405 एंड अप टू 402 लेवल। ज्यादा टारगेट एक्सपेक्ट नहीं करना, छोटा सा हम एक्सपेक्टेड कर सकते हैं। और बाइंग का तो ओपन टारगेट है, आप आराम से स्टॉप लॉस ट्रेल करके चल सकते हो। आई होप प्लानिंग क्लियर हुआ। वीडियो को मैंने थोड़ा कंसाइज रखा है, निफ्टी bank nifty एनालिसिस आपको एक्सप्लेन कर दिया, स्टॉक्स एनालिसिस एक्सप्लेन कर दिया, और जो स्टॉक्स हमने रखा था आज के लिए जिनमें ट्रेड करना था उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेता हूँ। आपको मैंने बताया था सिप्ला में कि अगर ट्रेंड लाइन के ऊपर जाता है तो बाइंग कर सकते हैं, राइट, सेलिंग तो करना ही नहीं। तो मैं स्टॉक्स दिखा देता हूँ डेली टाइम फ्रेम में क्या परफॉर्म किया है। देखो सिप्ला ने डेली टाइम फ्रेम बहुत अच्छा ब्रेकआउट दे दिया, तो यहाँ पे कोई स्विंग ट्रेडिंग प्लेयर्स भी यहाँ पे बैठ सकते हो। अच्छा, नेक्स्ट स्टॉक क्या है, H D F C life, इसने भी ब्रेकआउट दे दिया, तो यहाँ भी हमें बुलिश मोमेंटम देखने को मिला, बट वो लास्ट में मिला था, तो यहाँ भी स्विंग ट्रेडिंग हो सकता है। नेक्स्ट डीएलएफ, डीएलएफ ने थोड़ा सा धोखा दे दिया, ब्रेकआउट दिया था बट ब्रेकआउट सस्टेन नहीं किया, मार्केट नीचे आ गया, तो इसको हम अवॉइड करेंगे स्विंग ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। आई होप प्लानिंग क्लियर हुआ। चलो फिर मिलते हैं Monday के दिन में। Thank you everyone.